ये जो किताब है ना, मैं नास्तिक क्यों हूँ, भगत सिंह जी की, इस किताब में एक वाकया लिखा गया है जब भगत सिंह जी ने अपने पिताजी को 4 अक्टूबर 1930 को चिट्ठी लिखी और उस चिट्ठी में उन्होंने क्या लिखा अपने पिताजी के लिए, ये जो छोटा सा अंश है मैं उसको पढ़ रहा हूँ। तो आप देखिएगा भगत सिंह जी कितने देश के प्रति प्रेम करते थे, वो इस लाइन से आपको पता चल जाएगा। पूज्य पिताजी, मुझे यह जानकर हैरानी हुई कि आपने मेरे बचाव पक्ष के लिए स्पेशल ट्रिब्यूनल को एक आवेदन भेजा है। यह इतनी यातनामय थी कि मैं इसे खामोशी से बर्दाश्त नहीं कर सका। इस खबर ने मेरे भीतर की शांति भंग कर उथल-पुथल मचा दी है। मैं यह नहीं समझ सकता कि वर्तमान परिस्थितियों में और इस मामले पर आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं। आपका पुत्र होने के नाते मैं आपकी पैतृक भावनाओं और इच्छाओं का पूरा सम्मान करता हूँ, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि आपको मेरे साथ सलाह मशवरा किए बिना ऐसा आवेदन देने का कोई अधिकार नहीं था। आप जानते थे कि राजनीतिक क्षेत्र में मेरे विचार आपसे काफ़ी अलग हैं। मैं आपकी सहमति या असहमति का ख्याल किए बिना सदा स्वतंत्रतापूर्वक काम करता रहा हूँ। भगत सिंह हैं जो ना, वो देश के ऊपर किसी को नहीं रख रहे थे। और आप देख भी रहे हैं जिस तरीके से उन्होंने कहा है, आज के जो लड़के हैं, जो हमारी पीढ़ी है, हम जैसे आप जैसे लोग हैं, भगत सिंह से सीख कुछ नहीं रहे हैं। सिर्फ उनका बर्थडे, जन्मदिन पता चल जाए हमको, स्टेटस लगा दे रहे हैं और यही सब चल रहा है। आपसे उम्मीद करते हैं कि ये किताब आप खरीदेंगे और पढ़ेंगे ज़रूर। भगत सिंह के बारे में बहुत सी किताबें हैं, लेकिन ये किताब मुझे बड़ी अच्छी लगी, तो आप इसको ज़रूर खरीदिए और पढ़िए ज़रूर। धन्यवाद।